हाँ भाई नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में on DERIVATIVES analysis and valuation. क्या आप कुछ नया सीखने के लिए तैयार है पब्लिक? सो DERIVATIVES का आगाज हो चुका है, स्टार्ट कर दिया अपन लोग ने and I am sure everybody is on track. But जैफे जैफे आज सम्स करने वाले हैं, आज अपन लोग आठ से नौ सम्स करने वाले हैं। तो उसके थ्रू जब अपन लोग सम्स करेंगे ना, तब अपने को समझ में आएगा कि अपने को समझा है कि नहीं, है कि नहीं। अच्छा, होमवर्क दिया था मैंने तुम्हारे को, गाइस प्लीज होमवर्क किया करो यार। मेरे को अरविंद का होमवर्क का आंसर आया है एकदम परफेक्ट, जूही का होमवर्क का आंसर आया है, डीजे धनंजय का आंसर आया है, सबका आंसर नहीं आया है। ऐसा क्यों कर रहे हो यार? मतलब देखो, प्यार से बोल रहा हूं तो प्यार से सुन लो, ठीक है? फिर मैं अपने पे आया ना तो मुश्किलात होगी आपके लिए। सो प्लीज आखिरी वार्निंग दे रहा हूं, होमवर्क आप, और कोई बहुत बड़ा होमवर्क नहीं दिया जाता है आपको, दस पंद्रह सम्स का, एक सम का मान मान होमवर्क दिया जाता है। वो एक सम का होमवर्क भी ऐसा होता है कि भाई पिछले सम से कनेक्टेड ही होता है, तो ना कोई नया कॉन्सेप्ट के बेसिस पे, ना कुछ एकदम डिफिकल्ट। फिर भी यार आप लोग नहीं करोगे तो ऐसा कैफे चलेगा? खाली मेरे को जूही, डीजे और अरविंद, ये तीन लोगों के आंसर्स आए हैं पीडीएफ के ऊपर। बाकी लोगों का क्या? सर हमने किया है, तो भेजो ना पीडीएफ, भेजो भाई। हाथ घिस रहे तुम्हारे, ये क्या हो रहा है? या फिर बहुत टाइम लग रहा है भेजने में? नहीं ना, come on guys please. So ऐसा है, देखो अगर ऐसा करोगे ना तो मैं होमवर्क देना बंद कर दूंगा, एंड ट्रस्ट मी मैं होमवर्क देना बंद कर दूंगा ना, it will be your loss only, nothing else. क्योंकि फिर मुझे लगेगा कि यार होमवर्क देने का फायदा क्या, छोड़ना हो तो करना ही नहीं वाला है, वो सम ही रह जाएगा। वो सम होमवर्क का क्यों है? रेपिटेटिव है एंड आप लोग को प्रैक्टिस मिले इसके लिए है। फिर आप लोग करोगे ही नहीं तो मुझे लगेगा कि छोड़ होमवर्क क्या देने का, रहने दे, ये लोग तो करने ही नहीं वाले। So that should not be the scenario guys, so please keep on sending it, ठीक है? जो भी हो मेरे को होमवर्क का सोल्यूशन भेज दिया करो, irrespective. And again I am telling you, if you are a Google Drive student, live student, जो भी हो, होमवर्क का सोल्यूशन भेज देने का ये आपका फर्ज है, निभाइया करो please. Thank you so much. चलो कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो आज अपन लोग DERIVATIVES के सम्स करने वाले हैं। DERIVATIVES में अपन ने स्टार्ट किया है ऑप्शंस मार्केट लास्ट के दो सेशन में। तो पहला सेशन था अपना DERIVATIVES का फॉरवर्ड्स मार्केट, I mean पहले सेशन में अपन लोग ने समझने की कोशिश की कि भाई DERIVATIVES का ऑप्शन मार्केट में ट्रेडिंग कैसे होता है। येस्टरडे वाले लेक्चर में, कल वाले लेक्चर में अपन लोग ने एक्चुअली ऑप्शंस का पूरा थ्योरी समझा, कैसे उसको करना है। तो चलो आओ उसको क्विकली रिवाइज करते हैं। सो DERIVATIVES चार पार्ट में, चार इंस्ट्रूमेंट्स में डिवाइडेड है, forward, futures, option, swaps. Forward अपना पहले ही हो चुका है फॉरेक्स के साथ, अभी फिलहाल अपन लोग कर रहे हैं ऑप्शंस। कितना मस्त ऑप्शन इंस्ट्रूमेंट है ना, कम पैसों में, खाली प्रीमियम में अपन लोग बड़े बड़े कंपनीज के शेयर्स खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। नॉट रियली शेयर्स खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, बट एटलीस्ट एक option to buy and option to sell खरीद सकते हैं एंड बेच सकते हैं, राइट। चलो, सो डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट को अपन लोग ने कल डिफाइन किया। What is it? It is a financial instrument whose pay off structure is derived from the value of the underlying asset. मतलब हम लोग ने एक पैरेलल मार्केट चालू कर दिया है, ऑप्शंस मार्केट, पैरेलल मार्केट। जो जैसे एक स्टॉक मार्केट तो है, तो एचडीएफसी बैंक का स्टॉक मार्केट पे जो प्राइस है वो तो चल ही रहा है, ऊपर नीचे हो ही रहा है रोज। सो एचडीएफसी बैंक के मैं शेयर्स बाय कर रहा हूँ, एचडीएफसी बैंक के मैं शेयर सेल कर रहा हूँ, वो तो चल ही रहा है, जैफा है। बट यहाँ पे मैंने और एक चीज ऐड कर दी है, वो है एक parallel market which is dependent on that main stock market का शेयर्स। सो एचडीएफसी का जो शेयर्स है वो ऊपर जाता है, नीचे जाता है, तो उसकी वजह से जो उसका डेरिवेटिव है, ऑप्शंस, उसके ऊपर क्या इंपैक्ट आता है, that is represented through a premium called as options market. उसको क्या बोलते हैं अपन? Options market. अभी clear everybody? So derivative contract is a financial instrument whose pay off structure is derived from, अब देखो अपने को कोई डेफिनेशन वेफिनेशन करना नहीं है, बट करवा लिखवा दिया है मैंने, क्योंकि यही डेफिनेशन आपको सब जगह मिलेगा, सो आपको ये भी पता होना चाहिए, राइट। सो क्या होता है वो पे ऑफ कहाँ से डिराइव होता है? From the underlying asset. So main underlying asset है मेरा एचडीएफसी बैंक, वहाँ से मेरे ऑप्शंस का पे ऑफ डिसाइड किया जाएगा। Alright guys, done. So curd is a derivative of milk, buttermilk is a derivative of curd. So यहाँ पे अगर मेरा मिल्क का प्राइसेस ऊपर नीचे होगा, कर्ड के ऊपर उसका इंपैक्ट आएगा। एचडीएफसी शेयर्स का प्राइस ऊपर नीचे होगा, उसका इंपैक्ट मेरे कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन के ऊपर आएगा, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन के प्रीमियम के ऊपर आएगा। I hope we are very very clear, right guys? तीन पार्टिसिपेंट्स है जो अपन ने डेरिवेटिव के फर्स्ट लेक्चर में भी समझा, कल अपन लोग ने उसको प्रॉपरली लिख लिया, राइट। कीर्तिमान, we missed you here yesterday, but, uh, फिर भी मैनेज किया हम लोग ने आपके बिना भी ये समझने के कि हेजर्स क्या होते हैं, स्पेक्यूलेटर्स क्या होते हैं, आर्बिट्रेजर्स क्या होते हैं। हेजर्स का मतलब होता है जो अपने बिजनेस के लिए, जैसे गौतम अडानी या मुकेश अंबानी अगर कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शन को हेज करना चाहेंगे, उसके रिस्क को मैनेज करना चाहेंगे using a derivative instrument, they are called as hedgers. आप और मैं खाली प्रॉफिट मोटिव के लिए अगर कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं डेरिवेटिव मार्केट में, डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट के through, we are called as speculators. And अगर मार्केट के प्राइसिंग में कोई इश्यूज है, देन इन दैट केस उसका बेनिफिट लेने के लिए there are people called as arbitrageurs. I hope we are all clear. फिर बाद में अपन लोग ने ऑप्शंस को री अंडरस्टैंड करने की कोशिश की। सो, दो तरह के ऑप्शंस होते हैं, एक होता है कॉल ऑप्शन, दूसरा होता है पुट ऑप्शन। एवरीबॉडी, एक होता है कॉल ऑप्शन, दूसरा होता है पुट ऑप्शन। कॉल ऑप्शन क्या रे वो करता है, gives me a right to buy. Put option क्या रे वो करता है, gives me a right to sell. Obligation नहीं है भैया, क्या है, राइट है। क्या है, राइट है। अभी क्लियर एवरीबॉडी? यस। सो अब मेरे पास यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस को मैं फ्रीज करता हूं, राइट। तो से फॉर एग्जांपल अडानी का मार्केट प्राइस भी वही चल रहा है 700। सी जरूरी नहीं है स्ट्राइक प्राइस और market price same, it can be different. In fact practically आपको बता दूं तो एक ही पर्टिकुलर शेयर के बहुत सारे स्ट्राइक प्राइसेस होते हैं for the same expiry. So से अडानी का मार्केट प्राइस चल रहा है 700, तो उसका 650 का भी एक स्ट्राइक प्राइस होगा, 675 का स्ट्राइक प्राइस होगा, 700 का स्ट्राइक प्राइस होगा, 720 का स्ट्राइक प्राइस होगा, 750 का स्ट्राइक प्राइस होगा, अलग-अलग लेवल्स पे स्ट्राइक प्राइसेस होंगे। एंड सीधी सी बात है, सीधी सी बात है, जितना वो इन द मनी होगा उतना उसका प्रीमियम ज्यादा होगा। ए भाई क्या बोल दिया, क्या बोल दिया सर ने, जितना वो इन द मनी होगा, कल अपन लोग ने पढ़ा था in the money out of the money, right, जितना वो इन द मनी होगा उतना उसका प्रीमियम ज्यादा होगा। तो से फॉर एग्जांपल अगर मेरा मार्केट प्राइस चल रहा है 700 एंड मेरा स्ट्राइक प्राइस है 650, तो सीधी सी बात है मेरा राइट टू बाय ऑलरेडी 50 पे है, 650 पे है, एंड मेरा अभी मार्केट प्राइस है 700, तो 50 रुपए का तो प्रीमियम होने ही चाहिए, उससे ज्यादा भी हो सकता है। तो 50 रुपए का जो प्रीमियम है that is called as a intrinsic value in the premium, and उससे ज्यादा भी प्रीमियम हो सकता है, that will be the time value in the premium. ए समझ गए एवरीबॉडी? बोलो बोलो, चल चल, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ। चलो वापस से अभी अपन लोग, अ, इंट्रिंसिक वैल्यू पे आएंगे आगे, तब अपन लोग देखेंगे in the money out of the money वाला। बट फिलहाल फॉर now तो जो भी प्राइस पे मैं अप-, जो भी मैं अपना प्राइस फ्रीज करता हूं, that basically is called as my exercise price और my strike price. That basically is called as my exercise price और स्ट्राइक प्राइस। Are we clear everyone? Right? So यहां पे ये क्वेश्चन में अगर मैंने 700 पे मेरा प्राइस फ्रीज किया है और बाद में प्राइस हो जाता है 850, then in that case अच्छी बात है मेरे लिए, because मेरे को ही चाहिए था कि मार्केट ऊपर जाए, इसीलिए मैंने कॉल ऑप्शन लिया था, राइट टू बाय लिया था। सो 700 पे मेरा प्राइस फ्रीज हो चुका है, right to buy price freeze हो चुका है, राइट टू बाय मेरा 700 पे फ्रीज हो चुका है। अब अगर मार्केट गया 850 पे तो मेरे पास तो 700 पे बाय करने का फुल चांस है, तो मैं 700 पे बाय करूंगा, 850 पे सेल कर दूंगा। 150 का बेनिफिट है, उसमें से जो भी प्रीमियम अमाउंट है वो माइनस कर दूंगा, मेरा जो नेट पे ऑफ है that is my real profit, that is my real profit. Are we clear everyone? सब लोग को याद आ गया, समझ में आ गया? ए बोलो यार, बोलो बोलो, जवाब दो यार, याद आ गया आप लोग को? ठीक है। सो अगर 700 का मेरा, 700 का मेरा स्ट्राइक प्राइस है और मार्केट हो गया 850 पे, तो कहना इसे मेरे पास तो राइट टू बाय है 700 पे, मार्केट चला गया 850 पे, तो भाई 150 रुपीस का जो डिफरेंस है 150 का, वो मेरा फायदा है। बट उसमें से मैंने 50 रुपया प्रीमियम दे दिया है, तो 150 में से 50 का प्रीमियम गया, 100 रुपया मेरा नेट पे ऑफ हो जाएगा, 100 रुपया मेरा नेट पे ऑफ हो जाएगा। समझी गुरु एवरीबॉडी? एंड वाइस वर्सा भी हो सकता है, है कि नहीं? सो मेरे को लगा था कि भाई मार्केट ऊपर जाएगा, इसलिए मैंने राइट टू बाय लिया था, बट देवी और सज्जनों मार्केट जाता है नीचे। अगर मार्केट नीचे जाता है then in that case ओ क्या हो जाएगा मेरा सिनारियो? करेक्ट, मैं फिर आउट ऑफ द मनी हो जाऊंगा। सो 700 का मेरा राइट टू बाय है, मार्केट चले गया से फॉर एग्जांपल 630 पे, 500 पे, then in that case sorry to say मेरा राइट रैप्स हो जाएगा, क्योंकि मेरे को फिर लॉस हो रहा है। 50 रुपए तो ऑलरेडी प्रीमियम में दे दिया है, उससे ज्यादा लॉस मैं बेयर नहीं कर पाऊंगा, तो मैं बोलूंगा भाई ठीक है होल्ड कर दो इधर का इधर ही, समझे? तो 700 रुपए का अगर मैंने लिया है right to buy and market चले गया 630 पे, तो मेरे पास राइट टू बाय है सिक्स सेवन हंड्रेड पे, मार्केट में 630 पे बिक रहा है, तो मेरे पास से तो कोई लेगा नहीं, तो इन शॉर्ट कुछ मैं करूंगा ही नहीं, मैं राइट को एक्सरसाइज नहीं करूंगा, 50 रुपया जो प्रीमियम दिया है वो मेरा नेट लॉस हो जाएगा। Got it guys? Correct, out of the money हुआ, then in that case loss of premium है प्रिसाइसली। चलो great guys. So option buyer के लिए अब हम लोग ने कल एक चीज नोट किया कि प्रॉफिट अनलिमिटेड है, क्योंकि ये 700 का राइट टू बाय फ्रीज किया है। अब ये जो शेयर प्राइस है 850, 1850, 2850, 85,000 कुछ भी हो सकता है, तो जितना वो बढ़ते जाएगा उतना मेरा प्रीमियम बढ़ते जाएगा, उतना मेरे को फायदा होते जाएगा। अच्छा क्लियर एवरीवन? ठीक है, but loss limited to the premium paid. भाई ज्यादा ज्यादा क्या होगा, प्रीमियम का मनी गया, ठीक है, उतना मेरा मैक्सिमम लॉस रहेगा।
Okay guys, फिर ऑप्शन सेलर के केस में वाइस वर्सा केस है, profit limited to the amount of premium received but loss unlimited, क्योंकि जितना सा उसका ऑप्शन बायर का प्रॉफिट हो सकता है उतना ऑप्शन सेलर का लॉस हो सकता है, <coughs> उतना ऑप्शन सेलर का लॉस हो सकता है। Profit limited to the amount of premium paid, बराबर है। उसको मैक्सिमम प्रॉफिट कितना मिलेगा, बस जितना इसका भाई लॉस हो सकता है जितना, उतना इसका प्रॉफिट हो सकता है। मैक्सिमम कितना, प्रीमियम पेड जितना, that's it. तो प्रीमियम रिसीव्ड उसको जितना हुआ है। और वो कल अपन लोग ने प्रूव भी किया, लास्ट जो अपन लोग ने कल सम किया था उससे यही चीजें प्रूव हुई थी। चलो I hope we are clear. Same opposite चीज पुट ऑप्शन में, राइट टू सेल में, मंदी में, राइट। सो मेरा मंदी में क्या सीन होता है, I am taking a right to sell. When I am expecting a मंदी, then in that case I will have a right to sell, I will take a right to sell. तो मैं राइट टू सेल मेरा फ्रीज कर दूँगा, एंड जैसा मैंने सोचा था वैसा ही मंदी हुआ, then in that case say for example 700 का 600 हो गया, 700 का 610 हो गया, then in that case मेरे पास राइट टू सेल है 700 एंड मेरा right to sell, I mean market price हो गया 610, तो 610 में खरीदूँगा, 700 में मेरे पास राइट टू सेल है, 90 रुपीस जो आता है ना वो मेरा प्रॉफिट है, उसमें से 50 रुपया प्रीमियम गया, 40 रुपया जो बचा है वो मेरा नेट गेन। अभी clear everyone, net pay off, right. फिर अपन लोग ने थोड़ा सा उसको डिफाइन करने की कोशिश की। कॉल ऑप्शन क्या होता है, right to buy. Put option क्या होता है, right to sell. When I am expecting the market to go up, मैं क्या लूँगा, मैं खरीदूँगा तेजी में कॉल ऑप्शन, मंदी में पुट ऑप्शन। ठीक है एवरीबॉडी, तेजी में कॉल ऑप्शन, मंदी में पुट ऑप्शन। एवरीबॉडी, एवरीबॉडी जहाँ भी बैठे हो क्या बोलोगे, तेजी में कॉल ऑप्शन, मंदी में put option. Got it, okay. और ये सब अगर आपको कोई कॉल ऑप्शन खरीदना है, हजार रुपए का, डेढ़ हजार रुपए का शेयर सौ रुपए में मिल रहा है ऑप्शंस के थ्रू, उसके लिए कुछ तो देना पड़ेगा ना दीदी। That is called as a premium, that is called as a premium. Everybody yes, write it down, very good. Comments में लिखते जाइए, तेजी में कॉल ऑप्शन, मंदी में पुट ऑप्शन। देखो अभी सब समझ रहा है, सब सही है। जब आठों आठ सब्जेक्ट का टेंशन आएगा, पूरा का पूरा है SFM आएगा ना, तब ये तेजी मंदी भूल ना जाओ, इसके लिए अभी दिमाग में सेट कर लो। यस, शाबाश। चलो, terms used in options market. सबसे पहला है right, one party buys the right, other party sells the right. Holder, suppose अभी मैंने खरीदा था, अगर मैंने कोई ऑप्शन खरीदा है, I become option holder. Vice versa, he who sells the right is called as the seller of the option. Call option, right to buy, तेजी price to increase, put option मंदी price to decrease, exercise price जिसपे अपन लोग ने फ्रीज किया है, फ्रीज किया है, तो इधर मैं लिख देता हूँ भाई फ्रीज वाला प्राइस, Price at which amount is freezed, या buying और selling price is freezed, buying slash selling price is freezed. Okay. अरे यार वापस से तुम लोग इतना सारा सम सॉल्व कर लिया, उसके बाद प्रवीण तू ऐसा क्वेश्चन पूछेगा तो कैसे चलेगा भैया? प्रवीण का क्वेश्चन है, सर पुट ऑप्शन में प्रीमियम रिसीव होता है क्या? नहीं यार, पुट ऑप्शन भी तू खरीद रहा है, तेरे पास राइट टू सेल आया है, पुट ऑप्शन भी तू खरीद रहा है। जब कोई चीज खरीदता है तो तू पैसा देता है, तो तूने उसको प्रीमियम दिया है। क्यों प्रीमियम दे दिया है? क्यों प्रीमियम दे दिया है? ये ले तेरा पुट ऑप्शन वाले एग्जाम्पल पे आता हूं मैं। ये रहा पुट ऑप्शन वाला एग्जाम्पल, तूने राइट टू सेल खरीदा है। हाँ कीर्तिमान, आपके क्वेश्चन का सेम क्वेश्चन पूछा था जानवी ने कल और उसका मैंने जवाब दिया था, आज वापस से दूंगा मैं, ध्यान देना। पुट ऑप्शन तू खरीद रहा है और अगर कोई चीज खरीदता है तो पेमेंट तू करता है। अब तूने क्या खरीदा है? राइट टू सेल खरीदा है एट 700। अब मंदी आया, मार्केट नीचे गया, 500 पे गया, तेरे पास राइट टू सेल है फाइव पांच सौ पे, मंदी आया 500 आ गया, तो 200 का तेरा प्रॉफिट हो गया ना भाई। सो प्रीमियम तो तू ही पे कर रहा है, पुट ऑप्शन जो खरीद रहा है वही प्रीमियम पे कर रहा है राजा, समझा? क्योंकि तेरे को उसका बेनिफिट हो रहा है। अब जो भी मार्केट नीचे जाएगा, 200 रुपया नीचे गया तो वो तेरा फायदा, उसमें से तूने 50 प्रीमियम दिया है, 150 टेक ऑफ तेरा नेट पे ऑफ हो जाएगा। अभी क्लियर? चलो I hope, uh, uh, समझा क्या प्रवीण त्रिपाठी तेरे को ये पॉइंट? फिर मैं आगे बढ़ता हूं। हाँ भाई प्रवीण जी, इसके लिए मैंने बोला ट्राई करो एक बार ट्रेड करने का तो समझेगा।
Seller of option receive करता है पैसा, प्रीमियम रिसीव करता है seller of option, seller of put option, seller of call option premium receive करता है। Buyer of put option, buyer of call option premium pay करता है, क्योंकि वो राइट को, प्राइस को फ्रीज कर रहा है और उसको जो भी है बेनिफिट होने वाला है। एंड अगर उसके अगेंस्ट में गया तो उसका प्रीमियम का लॉस हो जाएगा। समझी गुरु प्रवीण जी? चलो ठीक है। कीर्तिमान बोल रहा है why will anybody want to be a call seller और अ पुट सेलर? सर उसको तो लिमिटेड का प्रॉफिट है। Yes, because as per the market 70 to 75% times the investors are incorrect, and when the investors are incorrect उतना उनका प्रीमियम का लॉस हो जाता है। भाई तू तो सोच, तूने कॉल ऑप्शन लिया तो तूने राइट टू बाय लिया, राइट टू बाय लिया मतलब तू मार्केट को ऊपर जाने वाला एक्सपेक्ट कर रहा है, मार्केट नीचे जाएगा। 75% of the time is what is observed by the market. तो 75% of the times that person will take away your premium, क्योंकि मार्केट से ऑपोजिट हो रहा है तेरे, तूने जो सोचा मार्केट ऑपोजिट कर रहा है <laughs> समझा, वैसा है। चलो डन, ठीक है। Option premium, when the buyer has a right he has to pay the price, writer to pay the writer a price called as option premium. चलो डन है, ओके चलो ग्रेट ग्रेट, समझ गया प्रवीण को समझ गया है, yes. And contrarian view works in 80% of the time, ऐसा मार्केट का स्टडी बोलता है, रिसर्च बताता है। सो, इसके लिए जो कॉल सेलर है, पुट सेलर है, वो कमा के जाता है, भले ही प्रीमियम का छोटा सा अमाउंट कमाया उसने, बट वो कमा के जाता है। करेक्ट आरती, एकदम करेक्ट। तो आरती बोल रही है कि सर, अ, प्रीमियम का दो पार्ट है, आईवी और TV, intrinsic value and time value. ऐसे डाउट्स पूछते रहो, गुड। अ, और ये हमारा गेन होता है और इसमें से जितना प्रीमियम दिया है ऑलरेडी लेस करने के बाद नेट गेन मिलता है। करेक्ट, वही अपन लोग ने नेट पे ऑफ टेबल में बनाया था, करेक्ट। और अभी अपन लोग डिस्कस करेंगे आरती, तो और तेरे को क्लैरिटी आ जाएगा। उसके बाद अगर डाउट आता है तो पूछ लेना। चलो अब प्रॉफिट और लॉस आप कब करोगे? जब आप ऑप्शन बाय करते हो कम प्राइस पे और प्रीमियम ज्यादा पे बेचते हो, मतलब which is वो कब हो पाएगा कि आप कॉल ऑप्शन में आप पैसा कब कमाओगे? जब मार्केट, जब मार्केट ऊपर जाता है। पुट ऑप्शन में कब कमाओगे? जब मार्केट नीचे जाता है। Profit unlimited, loss limited to premium in case of option buyer and vice versa in case of option seller, right? चलो, so call option, right to buy, right to sell, writer का obligation to buy, obligation to sell, Two varieties of options based on expiry, एक होता है अमेरिकन, एक होता है यूरोपियन। ये मैंने आप लोग को ऐसे ही बता दिया था। American can be exercised at any time before expiry. जी हाँ, यानी अब कभी भी, जैसे अपना वो ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड है, जब आपको चाहिए आप जाओ म्यूचुअल फंड कंपनी में और आपका फंड्स को रिडीम कर दो, जब आपको खरीदना है तब आप खरीद लो, कोई टेंशन नहीं है। तो वैसे अमेरिकन ऑप्शन है, can be exercised at any time before expiry, but European is like close ended fund, खाली जब बोला है तब भी ही जाएँगे। अभी क्लियर डन है, चलो ओके, फिर डन। फिर रूल्स ऑफ और फंडाज ऑफ ऑप्शन मैंने आप लोग ऐसे ही बता दिए थे। कॉल होल्डर कब पॉजिटिव रहेगा? जब प्राइस इंक्रीज होगा, और अगर प्राइस डिक्रीज हुआ तो वो नेगेटिव। बट कॉल राइटर जब इंक्रीज हुआ प्राइस तो फिर तो कॉल होल्डर का राइट हो गया व्यू, तो उसके लिए नेगेटिव हो जाता है। So I think all of this was also very much clear, right guys? याद रखना, पुट होल्डर मतलब जिसने पुट ऑप्शन खरीदा है वो चाहता है मार्केट गिरे, सो जब मार्केट गिरता है तब वो पॉजिटिव में आता है, and vice versa. Got it guys? चलो डन, ओके। फिर ओके, फिर बाद में ऑप्शंस है, call option, put option, right? Call option मतलब right to buy. Exercise price अगर लेस देन मार्केट प्राइस हुआ तो फिर मेरा गेन होने का चांसेस है, अदरवाइज नहीं, बराबर है। एंड अगर exercise price more than market price हुआ तो, तो भूल जाओ, तो, तो आपको कोई गेन हो ही नहीं सकता। So obviously exercise price should be less than market price अगर मुझे कॉल ऑप्शन में पैसा कमाना है तो, अगर मुझे कॉल ऑप्शन में पैसा कमाना है तो, राइट गाइस, ठीक है। सो इन शॉर्ट मैं कॉल ऑप्शन को एक्सरसाइज कब करूँगा? When EP is less than MP, ठीक है। सो ये देखो, कॉल ऑप्शन में EP is less than MP हुआ तो गेन होने का चांस है, इन द मनी ऑप्शन आएगा, तो इन द मनी ऑप्शन आएगा। एंड अगर यार कॉल ऑप्शन, ये लो पूरा आपके सामने टेबल आ गया है, अगर exercise price is less than the market price तो गेन होगा, तो मैं इन द मनी में आया तो मैं एक्सरसाइज करूँगा, अदरवाइज एक्सरसाइज ही नहीं करूँगा। याद रखना, exercise price should be less than market price अगर मैंने कॉल ऑप्शन लिया है तो, क्योंकि मेरा एक्सरसाइज प्राइस कम है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मार्केट को ऊपर जाए, थोड़ा भी ऊपर गया तो मैं उसको एटलीस्ट एक्सरसाइज कर पाऊँगा, समझ गए?
Got it guys, clear है? Exercise price more than market price हुआ, लॉस है, out of the money, game खत्म, करना ही नहीं है अपने को एक्सरसाइज, प्रीमियम जितना अपना लॉस हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली वाइस वर्सा मेरा पुट ऑप्शन में होता है, करेक्ट गाइस? चलो, सो इतना अपन लोग ने किया था। एंड लास्ट फिर एक कॉन्सेप्ट किया था intrinsic value and time value का, कि भाई देखो अगर मेरा एक्सरसाइज प्राइस 45 का है, अगर मेरा एक्सरसाइज प्राइस 45 का है, मेरा मार्केट प्राइस 50 का है, then in that case ये जो पांच रुपए का प्रीमियम है वो जेन्युइन प्रीमियम है। सीधी सी बात है कि भाई अगर मेरे को 45 में राइट टू बाय है, आज की तारीख में मार्केट 50 में चल रहा है, तो मेरा स्ट्राइक प्राइस 45 का है, मैं 45 में राइट टू बाय कर सकता हूं, मार्केट प्राइस 50 का है, then in that case ये जो पांच रुपए का जो डिफरेंस है ना, ये पांच रुपए का डिफरेंस तो मेरा प्रॉफिट ही है, उतना फिलहाल प्रीमियम भी रहेगा अगर it is my intrinsic value of premium, जो रीजनेबल है, जो जेन्युइन है, जो होना ही चाहिए, बट उससे ज्यादा हुआ then in that case it represents the time value, जैसा अपने इस केस में आइडियली एक्सरसाइज प्राइस 48 का है, मार्केट प्राइस 50 का है, सो मेरा प्रीमियम दो रुपए का होना चाहिए था, बट छह रुपए का प्रीमियम है, मतलब चार रुपया जो एक्स्ट्रा है वो क्या है मेरा time value of premium, time value in the premium. Got it guys? I hope सब लोग को सब चीजें क्लियर हो गई होगी। ऑलमोस्ट हाफ एन आवर अपन लोग खाली रिवाइज करने पे डाल रहे हैं for a reason, so that आपका बेस एकदम स्ट्रांग बना रहे। एंड अब जब अपन लोग सम सॉल्व करने वाले हैं तो तुम लोग का सम्स के ऊपर पकड़ मजबूत रहे, ठीक है। सो आज सम सॉल्व करने जैसा मैंने बोला, फिर और कुछ एडवांस लेवल कॉन्सेप्ट्स अपन करने का ट्राई करेंगे। At that point in time you should be confident enough. चलो, shares of Adani are selling at 104. You are interested in buying a 3 month call option at premium of rupees 5 per option. मैं क्या बोल रहा हूँ, चलो मैं इसका जो होमवर्क वाला पार्ट है वो करता हूँ। चलो ये वाला पार्ट जो किया था एक बार पढ़ लेते हैं, नो प्रॉब्लम। एक्सरसाइज प्राइस हम लोग ने 105 पे फ्रीज कर दिया है और दूसरा मैंने कॉल ऑप्शन लिया है। तो अगर जैसे ही मुझे पता चलता है कॉल ऑप्शन ये है, एक्सरसाइज प्राइस 105 है, मैं पहला बात तो बोल ही दूंगा कि भाई मेरा अगर मार्केट प्राइस 105 के नीचे आता है then in that case lapse, मैं फिर एक्सरसाइज नहीं कर पाऊंगा, मेरा जो प्रीमियम है उतना मेरा लॉस हो जाएगा, मेरा जितना प्रीमियम है उतना मेरा लॉस हो जाएगा। गॉट it guys? सो ये देखो, जब मेरा मार्केट प्राइस 105 के नीचे है, जब मेरा मार्केट प्राइस 105 के नीचे है, जब मेरा मार्केट प्राइस 105 जितना है तभी भी मैं लैप्स ही करवा रहा हूं और मेरा pay off is my negative premium. अभी क्लियर? बट जैसे जैसे फिर वो पॉजिटिव होना चालू करता है वैसे वैसे मेरा फिर पे ऑफ पॉजिटिव होते जाता है। एंड ये मैंने रिप्रेजेंट किया, ये मैंने रिप्रेजेंट किया थ्रू अ ग्राफ। समझो 105 का मेरा एक्सरसाइज प्राइस है, 106 का मेरा मार्केट प्राइस है, तो भी एक रुपए का मेरा गेन हुआ। I will I will exercise it. भाई पांच रुपए के लॉस से तो अच्छा चार रुपए का लॉस है ना।
समझे क्या? समझे क्या? मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, समझो एक्सरसाइज प्राइस है 105, मार्केट प्राइस है 106, क्या आप उसको एक्सरसाइज, क्या आप उसको एक्सरसाइज करोगे या नहीं करोगे? मैं आपको पूछ रहा हूं, चलो जवाब दो, कम ऑन, लॉजिकल क्वेश्चन। आपका एक्सरसाइज प्राइस है 105, आपका मार्केट प्राइस है 106, आप एक्सरसाइज करोगे या नहीं करोगे? 101% करोगे, क्योंकि आपको गेन हो रहा है एक का, पहले का प्रीमियम दिया हुआ है 5 का, नेट पे ऑफ 4 का आया नेगेटिव, भले ही चलेगा बट पूरा 5 नेगेटिव में जाए उससे तो 4 नेगेटिव बुरा अच्छा ना। अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस, यस और नो? परफेक्ट, बस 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 यही मेरे को सुनना था। चलो अब I hope आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। Done guys, done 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 done. चलो फिर अपन लोग ने पे ऑफ बनाया ग्राफ फॉर कॉल होल्डर। सो जब मेरा एक्सरसाइज प्राइस तक का अगर आप लोग लेवल देखोगे ना, एक्सरसाइज प्राइस तक का, तो जब तक एक्सरसाइज प्राइस तक मेरा मार्केट प्राइस नहीं पहुंचा है तब तक मैं उसको एक्सरसाइज करवाऊंगा ही नहीं, तो मेरा लैप्स हो जाएगा, तो 5 रुपया प्रीमियम मेरा नेगेटिव आ जाएगा। तो 5 रुपया प्रीमियम मेरा नेगेटिव चल रहा है 95, 100, 105, तो वो जो 5 रुपए का मेरा नेगेटिव है वो मेरा लॉस रहेगा। बट जैसे जैसे एक्सरसाइज प्राइस से ज्यादा हो गया मार्केट प्राइस, <laughs> तो मेरा फिर प्रॉफिटेबिलिटी, तो मेरा पॉजिटिविटी बढ़ते जाएगा। बच्चा everybody, yes sir. Same way option writer के लिए एग्जैक्टली ऑपोजिट होता है, जितना जितना फिर मार्केट पॉजिटिव होते जाएगा उतना उतना उसका लॉस बढ़ते जाएगा। सो ये अब आप लोगों को मैंने दिया था एक पुट ऑप्शन के लिए, आ, पुट ऑप्शन का ये आप लोग ने बनाया क्या, आप लोग को समझा क्या, क्या आप लोग को इसमें मेरी जरूरत है? आइडियली नहीं होनी चाहिए। अभी वापस से बोल रहा हूं मैं, जिस जिसका भी बाकी है, जिस जिसका भी बाकी है, प्लीज वो इंश्योर करो कि आप लोग ट्राई करो कि होमवर्क जो है कर लो, ठीक है। जिसका हुआ है वो मुझे फोटो भेज दो अभी भी, जिस, जैसा मैंने बोला मेरे पास खाली अरविंद, जूही और धनंजय का आंसर आया, बाकी इतने सारे लोगों का आंसर क्यों नहीं आया? तुम लोग ने या तो किया है और भेजा नहीं है, या किया ही नहीं है। नहीं किया है आज कर लो, किया है तो भेज दो, ठीक है। चलो सर मैंने ट्राई किया है बट सही है या नहीं पता नहीं है, तो तूने मुझे भेजा क्यों नहीं? सही है या नहीं पता नहीं है उसी के लिए तो तुझे मुझे भेजना है। यार, कैसी बातें करते हो यार प्रवीण चिचा। चलो कोई बात नहीं, ठीक है, तो अपन चेक करेंगे उसको। तो अभी आपको चाहिए तो मैं अभी चेक कर लेता हूं। लो चलो, what is your pay off as a put option holder on expiration. चलो पे ऑफ टेबल बनाते हैं, 2 मिनट में बना लेंगे। पे ऑफ टेबल, मेरी इच्छा थी आप लोग पहले खुद ट्राई करो, कोई बात नहीं। Pay off table for put option, ठीक है। अब देखो इधर, अब देखो इधर क्या क्या अपने को देखना है।
भाई मेरा एक ही नंबर है यार, भेज दे इस पे, ठीक है। अगेन ना तुम लोग मुझे आंसर भेजो, जरूरी नहीं है मैं रिप्लाई कर दूँ, तुम लोग डाउट पूछो, जरूरी नहीं है मैं रिप्लाई कर दूँ। रिमाइंडर नाम की चीज होती है, वो आपको देना है, एक दो दस बीस जितने आप दे सको, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे गुस्सा नहीं आता, बट आपको रिमाइंडर देना है, याद रखना। ओके चलो, what is your pay off as a put option holder on expiration? हाँ भाई चलो पे ऑफ टेबल बना रहे हैं अपन लोग। So same pay off table का जो फॉर्मेट है वो तो ज्यों का त्यों ही रहना है कि भाई कितना अपना एक्सरसाइज प्राइस है, कितना मार्केट प्राइस है, कितना प्रीमियम है और अपन क्या एक्शन लेंगे। चलो आओ, सबसे पहले exercise price, market price, premium, क्या एक्शन लेंगे, क्या प्रॉफिट हुआ है। चलो अच्छा, अब कितना बोला है, ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी का रेंज, ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी का रेंज है। सो ट्वेंटी फाइव थर्टी, इतना सारा, twenty five thirty thirty five forty forty five fifty, छह बनाना पड़ेगा, ठीक है, तीन चार पांच छह। चलो मैं थोड़ा और बनाता हूं और इसमें कहानी में ट्विस्ट डालता हूं। चलो पांच छह सात आठ, ठीक है। चलो exercise price, market price, exercise price तो फ्रीज्ड है मेरे भाई, कितने पे फ्रीज्ड है मेरे भाई? Thirty three, thirty three, thirty three, thirty three. दुनिया ऊपर नीचे हो जाए, मैं तो तैतीस रुपए पे बेच सकता हूं, यही बात हुई ना? यस। मार्केट प्राइस कितना है? कभी twenty five, thirty, thirty five. हम्म, अभी रुको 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 रुको, इधर मेरे को थोड़ा ट्विस्ट डालना था। Thirty one, thirty three, thirty four, thirty five, forty, forty five और फिफ्टी वाला देख लेंगे, ठीक है। चलो, सो ये अपन लोग ने कर लिया है। और फिर अपन लोग लास्ट में लिखते हैं प्रीमियम पांच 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 पांच, ठीक है। चलो, क्या एक्शन लोगे आप, क्या एक्शन लोगे आप? तो फर्स्ट तीन सिनारियो में जैसा अपन लोग ने देखा कुछ नहीं कर पाएंगे, नो एक्शन, लैप्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरे को लॉस हो रहा है भाई। मेरा राइट टू सेल है थर्टी थ्री पे, मार्केट प्राइस है ट्वेंटी फाइव। सो यहां पे क्या करूंगा मैं, गेम उल्टा हो जाएगा एवरीबॉडी। हाँ हाँ आरती, तू चाहिए तो प्रीमियम को आईवी और टीवी में डिवाइड कर सकती है, बट क्यों करना है वो सब कॉम्प्लिकेशन? तेरे पास चुपचाप प्रीमियम दिया हुआ है, चुपचाप प्रीमियम के बेसिस पे सॉल्व करना उसको। काहे अननेसेसरीली अपन उस चीज को आ, ये करें, है कि नहीं? अच्छा, अभी मेरे को एक जवाब चाहिए। मैंने ना इसमें दो तीन चीजें एडिशनली डाल दी है, खुद से डाल दी है, तो वो मुझे तुम लोग की तरफ से उसका आंसर चाहिए। दो मिनट दे रहा हूं। ये देखो, ये तीन मैंने खुद से डाला है। ट्वेंटी फाइव के बाद थर्टी, थर्टी के बाद थर्टी फाइव था, बट ये मैंने बीच में खुद से डाला है। मुझे इसका भी आंसर चाहिए, दो मिनट में दूंगा, सोच के मुझे जवाब दो। Thirty one, thirty three, thirty four का मार्केट प्राइस पे आप क्या करोगे? सोच समझ के, कोई घाई नहीं। कमान, हाँ भाई चलो स्टार्ट करेंगे। चलो अब मैं पूरा स्टार्ट टू एंड सॉल्व कर रहा हूं, आ, तुम लोग देख लेना कैसे क्या करना है। चलो तो ट्वेंटी फाइव पे मैं एक्सरसाइज करूंगा क्या? हंड्रेड एंड वन परसेंट करूंगा सर, मेरा तो प्रॉफिट हो रहा है। मेरे पास राइट टू सेल है थर्टी थ्री पे, मार्केट प्राइस चल रहा है पच्चीस, तो मैं पच्चीस पे बाय करूंगा, थर्टी थ्री पे सेल करूंगा, मेरा पॉजिटिव हो जाएगा। तो मेरा ग्रॉस पे ऑफ, मेरा ग्रॉस पे ऑफ हो जाएगा आठ रुपए का। Thirty three minus twenty five, इसमें से मेरा प्रीमियम मैं माइनस कर देता हूं पांच रुपया, तो भी मेरा नेट पे ऑफ तो तीन रुपया हो जाता है।
तो भी मेरा नेट पे ऑफ तो पॉजिटिव थ्री रुपीज हो जाता है। Are we clear guys? Yes sir, yes sir. चलो फिर नेक्स्ट, तो एक्शन क्या बोलेंगे इसको? एक्सरसाइज। ठीक है, अब 33 का एक्सरसाइज प्राइस है, 30 का मार्केट प्राइस है, राइट टू सेल है 30, market price right to sell है 33, मार्केट प्राइस 30, तीन, जी हाँ तीन रुपए का मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट है, बट प्रीमियम पांच रुपया है, तो मुझे क्या करना चाहिए? एक्सरसाइज करना चाहिए। भले ही यहाँ पे मेरे को नेट पे ऑफ में ना लॉस आएगा, बट पांच रुपए के लॉस से तो बेटर दो रुपए का लॉस है ना यार। अबे समझे क्या, मार्केट में तुम लोग कहीं पे कोई चीज बेचने को गए, एक जगह पे पांच रुपए का लॉस हो रहा है, एक जगह पे दो रुपए का लॉस हो रहा है, कौन सा बेटर है? पांच से तो दो रुपए का लॉस बेटर है ना, तो एक्सरसाइज कर दो। तो यहाँ पे भी आप क्या करोगे? एक्सरसाइज। ग्रॉस पे ऑफ कितना है बड़ी बड़ी ग्रॉस पे ऑफ कितना है? तो तीन रुपए का तेरा ग्रॉस पे ऑफ है, पांच रुपए का तेरा प्रीमियम है, नेट पे ऑफ तेरा भले ही नेगेटिव है दो रुपया, परवाह नहीं, चलेगा। चलो नेक्स्ट थर्टी वन, थर्टी वन और थर्टी थ्री हुआ तो करेक्ट, वी विल एक्सरसाइज। अब तुम लोग समझ गए हो ना क्या करना है यार, अब तुम लोग समझ गए हो ना क्या करना है भैया, करेक्ट। अब you will also still exercise, gross pay off दो का, पांच का प्रीमियम, तीन का net loss, thirty three thirty three no action. फिर क्या, अभी छोड़ो, जाने दो ना, प्रीमियम का जो पांच रुपए का लॉस है जाने दो ना यार, वही समझ रहे हो क्या, क्योंकि मेरा ग्रॉस पे ऑफ ही जीरो है, तो उससे अच्छा एक्शन लेके क्या मतलब, फालतू में ब्रोकरेज क्यों दूं, तो नो एक्शन, लैप्स, इधर लिखेंगे अपन नो एक्शन या लैप्स। हाँ भाई थर्टी थ्री थर्टी फोर, बोलो बोलो, चल चल, कम ऑन गाइस, थर्टी थ्री थर्टी फोर। So thirty three का एक्सरसाइज प्राइस है, थर्टी फोर का मार्केट प्राइस है। अब तो बुरा टाइम चालू हो गया भाई। Exercise price is less than market price, अपना exercise price should be higher than the market price, correct. Lapse slash no action, same यहाँ पे, सेम यहाँ पे, सेम यहाँ पे, ग्रॉस पे ऑफ कुछ नहीं, प्रीमियम का लॉस, प्रीमियम का लॉस, प्रीमियम का लॉस। Got it guys?
सब लोग को पूरा क्लियर हो गया पे ऑफ टेबल एवरीथिंग। त्रिपाठी तेरा क्लियर हो गया भाई, ठीक है। अब मैं आगे का नहीं कर रहा हूं, अज्यूमिंग के तुम लोग को आ जाएगा भैया। चलो मैं खाली ग्राफ बना देता हूं, चलो ग्राफ बना देता हूं तुम्हारे लिए। को अरे नहीं प्रवीण, पुट ऑप्शन है तो रिसीव होगा प्रीमियम नहीं, तूने पुट ऑप्शन बाय किया है तो तेरे पास राइट टू सेल है। तो तेरे पास राइट टू सेल कितने पे है? 33 पे। तो तेरे को पुट ऑप्शन पे प्रीमियम मिलता नहीं है, ये तेरा प्रीमियम गया ही है, समझ रहा है? ये तेरा प्रीमियम गया, 5 रुपए का तेरा प्रीमियम गया, बट उससे तुझे बेनिफिट क्या मिला? You have a right to sell at 33। Market हो गया 25 पे, तेरे पास राइट टू सेल हायर पे 33 पे, मार्केट हो गया 25 पे, 8 रुपए का तेरा फायदा, 5 रुपए का जो तूने प्रीमियम दिया हुआ है, नेट पे ऑफ 3 रुपया वैसा, ठीक है। वो जो, अ, पुट ऑप्शन रिसीव है ना, वो सेलर ऑफ पुट ऑप्शन को हो रहा है, तू बायर ऑफ पुट ऑप्शन है, तो बायर ऑफ पुट ऑप्शन के लिए ये तेरा पे ऑफ टेबल बनेगा। ये है बायर, या जिसको बोलते हैं अपन होल्डर ऑफ पुट ऑप्शन, समझा वैसा। हाँ, तो अब ये मैं तुम लोग को दूसरे नजर से, which is, uh, seller of put option के नजर से भी बताऊंगा, डोंट वरी। अभी बायर ऑफ पुट ऑप्शन आ गया अपना। अच्छा, बायर ऑफ पुट ऑप्शन का क्या सीन है? सबसे पहले क्या क्या मार्केट प्राइसेस है? 25, 30, फिर 31, 33, 34, 31, 33, 34, 35, 40, 45 and so on and so forth, ठीक है। अच्छा, 25 रुपए जब थे तो मुझे क्या हो रहा है? तो मुझे 3 रुपए का नेट पे ऑफ आ रहा है, बराबर है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं प्रॉफिट 1 3 4 5, इधर लॉस 1 माइनस 2 माइनस 3 माइनस 4 माइनस 5, ठीक है। चलो ठीक है, चलो अब पच्चीस रुपए पे तुम्हारे को क्या हो रहा है, तीन रुपए का पे ऑफ है, तो इधर पच्चीस रुपए पे तीन रुपए का पे ऑफ, तीस रुपए पे, ओ, तीस रुपए पे सीधा नुकसान, तो तीस रुपए पे दो रुपए का नुकसान, तो ये आ गया मेरा, हम्म, फिर तीन रुपए का नुकसान, तीन रुपए का नुकसान कभी थर्टी वन में, सो, ये है, फिर थर्टी वन में तीन रुपए का नुकसान। मतलब तुम लोग अभी थोड़ा ग्राफ में बनाओगे तो प्रॉपरली बनेगा, टेंशन मत लो। फिर थर्टी फोर में तो मैं थर्टी थ्री के बाद से पांच रुपए का नुकसान, थर्टी थ्री से पांच रुपए का नुकसान, समझ रहे हो? सो, प्रॉफिट से स्टार्ट होता है और ये फिर नुकसान कांस्टेंट, समझे क्या? सो, अगर प्रॉपरली प्लॉट करूं तो ऐसे दिखेगा, समझे? वैसा गॉट it. Book में देख सकते हो, तुम्हारी बुक में मैंने सब बनाया हुआ है। अब भाई अपन तो कोई एम एफ हुसैन कोई आर्टिस्ट तो है नहीं, बट तुम्हारे लिए बुक में सब बना के रखा है भैया। ये रहा, एफा दिखेगा, एफा दिखेगा, गच्चा। चलो डन है, डन है, ठीक है। अब जो तेरा कंफ्यूजन है प्रवीण के pay off table for the seller of option, तो ले वो भी बना देते हैं। पे ऑफ टेबल पर किसके लिए? सेलर ऑफ ऑप्शन के लिए, ठीक है। सो अगेन, ठीक है, सेलर ऑफ ऑप्शन के लिए अपन लोग पे ऑफ टेबल बनाएंगे। सेम चीजें लिखनी है, वही एक्सरसाइज प्राइस, वही मार्केट प्राइस, वही सब सेम चीज, ठीक है। वही exercise price, market price, premium, gross pay off, less premium, net pay off, जो एक्शन लेना है सब आ गया इसके अंदर। आओ अब एक्सरसाइज प्राइस, मार्केट प्राइस, फिर क्या लेते हैं अपन लोग, प्रीमियम, एक्शन, Gross pay off less premium net pay off. ठीक है, ठीक है, चलो देख अभी इधर त्रिपाठी, पहला क्या है? 25, मार्केट प्राइस 33, प्रीमियम 5। सामने वाले के नजर से सोच, सेलर ऑफ ऑप्शन है तू, तो बायर ऑफ ऑप्शन ये इस पोजीशन में क्या करेगा? एक्सरसाइज करेगा कि नहीं करेगा? एक्सरसाइज करेगा। एक सेकंड ना, हाँ, क्या वो एक्सरसाइज करेगा? क्या बायर ऑफ ऑप्शन करेगा? क्योंकि उसको तो चाहिए ही मार्केट प्राइस बढ़े, उसने तो ही, ही उसने तो राइट टू सेल। ए, मैंने उल्टा लिखा है क्या? हाँ मैंने उल्टा लिखा है, सॉरी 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 सॉरी। देखा, लॉजिकली कनेक्ट नहीं होता है तो दिख जाता है। एक्सरसाइज प्राइस 33 है, मार्केट प्राइस 25, उसको तो चाहिए ही मार्केट नीचे जाए, और मार्केट नीचे गया, यहाँ पे मार्केट नीचे गया। सो इन दैट केस तेरे पास राइट टू सेल हायर पे है, सामने वाले ने उसको एक्सरसाइज कर दिया है। सो तेरी तरफ से मतलब एक्शन, अब जो सेलर ऑफ ऑप्शन है उसको एक्सरसाइज करना पड़ेगा क्योंकि बायर ऑफ ऑप्शन ने एक्सरसाइज किया है। ठीक है, हाँ प्रवीण से ट्रेड करवाएँगे। So exercise buyer of option exercise करेगा तो सेलर ऑफ ऑप्शन को भी एक्सरसाइज करना पड़ेगा, उसको तो ऑब्लिगेशन है। अच्छा, ग्रॉस उसको उसके जेब से कितना जाएगा? देखो 33 का, आई मीन 25 रुपए का चीज 33 में बेचा है सामने वाले ने, तो अपने को 8 रुपए का लॉस, 5 रुपए का प्रीमियम अपने लिए गेन था, तो अपने लिए नेट पे ऑफ 3 रुपीज का लॉस हो जाएगा। समझा क्या प्रवीण? ये जो प्रीमियम है वो तेरा इनफ्लो है, इनफ्लो। समझा क्या प्रवीण? करेक्ट। फिर बाद में नेक्स्ट 33 के बाद एक्सरसाइज, अभी एक्सरसाइज प्राइस तो 33 है सब सिचुएशन में। हाँ, मार्केट प्राइस 25 का 30 हो गया, सामने वाला क्या करेगा? सामने वाला ऑप्शन बायर क्या करेगा भाई? ऑप्शन बायर एक्सरसाइज करेगा। क्यों? क्योंकि as a right to sell at 33, market चल रहा है 30 पे, 3 रुपए का उसको तो फायदा हो रहा है, तो वो तो करेगा ही करेगा। सो वो एक्सरसाइज करेगा, तो अपने को एक्सरसाइज करना पड़ेगा। उसको फायदा हो रहा है 3 रुपए का, 5 रुपए का उसने अपने को प्रीमियम दिया है, तो ये उसको फायदा हो रहा है 3 रुपए का, तो अपना तो लॉस हुआ। उसने अपने को 3 रुपए का प्रीमियम दिया है, तो 5 रुपए का प्रीमियम दिया है, तो नेट मेरे लिए तो 2 रुपए का फायदा हो गया। ये कौन है? याद रखना, ये सेलर ऑफ ऑप्शन है।
आ, समझा क्या तेरे को Tripathi? Again I am telling you, ये सेलर ऑफ ऑप्शन है, अपन लोग ने ऑप्शन बाय किया था। बाकी सब लोग को क्लियर है त्रिपाठी को छोड़ के? चलो I think Tripathi अभी तेरे को भी क्लियर हो जाएगा। अभी शांति से तू आराम से कर सॉल्व, इसको इजीली सॉल्व हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा अभी। चलो सेम वे 33 है, मार्केट प्राइस है थर्टी, थर्टी नहीं अभी कितना था, 31 किया था ना मैंने, 31, तो 31 पे भी सामने वाला एक्सरसाइज करेगा, राइट टू सेल 33 पे, मार्केट 31 पे है, सो वो क्या करेगा, 2 रुपए का एक्सरसाइज करेगा, वो उसको 2 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ होगा, वो अपना लॉस, 5 रुपए का प्रीमियम अपना प्रॉफिट, 3 रुपए का अपना फायदा। फिर 32 आया ना, फिर क्या किया 31 के बाद 33 लिया है, 33 का मार्केट प्राइस, 33 का एक्सरसाइज प्राइस, प्रीमियम 5। आप एक्सरसाइज करोगे कि नहीं? नहीं करोगे, कोई बात नहीं, प्रीमियम आपका प्रॉफिट, बहुत बढ़िया। फिर 33 के बाद 34, 34 ही है ना, 34, 35, 40, 45। अब 34 हो गया है, अब यहाँ से तो गेम खत्म, क्योंकि मेरा राइट टू सेल लोअर है, मार्केट प्राइस 34 पे, तो मार्केट में 34 पे बिक रहा है तो लोग वही उधर से उधर ही बेचू ना मैं, मेरे पास राइट टू सेल 33 पे है, तो कम अमाउंट पे राइट टू सेल रख के मतलब नहीं है। प्रीमियम मिला है, अब no action, no action, no action, no action. जो प्रीमियम मिला है ग्रॉस कुछ नहीं मिलेगा, जो प्रीमियम मिला है, जो प्रीमियम मिला है वो मेरा पूरा का पूरा प्रॉफिट आ जाएगा, समझे? And this is what is your pay off table for the seller of option. अब आपसे, अब तो सीधी सी बात है, आप डायग्राम भी इसका बना पाओगे। ए समझ गए? यस हाँ भैया, ऑल डन, एवरीबॉडी क्लियर, दिमाग में सेट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऑल क्लियर, मस्त, एकदम परफेक्ट, दिमाग में सेट हो गया। <laughs> तो इजी है, बट, uh, वही है, पब्लिक प्रैक्टिस नहीं करेगा, खुद से ट्राई नहीं करेगा, तो कुछ भी कर लो नहीं समझेगा, ये सब चीज नहीं समझेगा, प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा। चलो इसी के साथ मेरा होमवर्क तक कंप्लीट होता है। अब आज कुछ और सम्स करेंगे। चलो अब Okay then, so इसी बात पे करते हैं कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स को सॉल्व। आइए आइए आइए। सो, जो भी अभी अपन लोग ने बेस क्रिएट किया है ऑप्शन से रिलेटेड, चलो उन लोग को सॉल्व कर लेते हैं अपन लोग, तो अच्छा रहेगा अपने लिए। क्या बोलता है पब्लिक, राइट? चलो सो स्टार्ट करेंगे। ओ तो मैंने ये वाला इसमें कर लिया, ठीक है कोई बात नहीं। चलो आ जाओ। सो अब आप लोगों को ओपन करना है अपने बुक का, सीधा हाफ सेंचुरी मारेंगे अपन, सीधा हाफ सेंचुरी मारेंगे। प्रश्न क्रमांक 50, ठीक है। चलो चलो everybody please open this question and ये वाला क्वेश्चन अपन सब ट्राई करेंगे। दो मिनट दूंगा आपको ट्राई करने के लिए, आए तो ठीक, नहीं आए तो मैं तो करने ही वाला हूं। Please everyone start.
चलो भाई टाइम दे दिया है आप लोग को, टाइम अप। अब मेरी बारी, लेट द गेम बिगिन। चलो यस, चलो फर्स्ट वाले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। देवी और सज्जनों अपने स्क्रीन पर देखिए। For the following identify the nature of the option Mister X holds. The option gives him the right to purchase equity shares of Satyam at rupees 725 on और बिफोर 28 मार्च। तो अब इसको मैं कैसे लिखूंगा? मैं यहाँ पे लिखूंगा क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। क्या बोला है क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट में? क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट में क्या बोला है? राइट टू परचेज, मतलब कॉल ऑप्शन है भाई। जैसे ही मैं देखता हूं राइट टू परचेज मतलब क्या हो गया? राइट टू परचेज मतलब कॉल ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन बराबर है। अच्छा कॉल ऑप्शन है मतलब मेरे को क्या चाहिए? तेजी। कॉल ऑप्शन वाले को क्या चाहिए भाई? तेजी चाहिए, तेजी, ठीक है। At rupees 725, so, so right to purchase at rupees 725. So can I say exercise price equal to rupees 725? The call option is exercised <coughs> when exercise price, अपन को तेजी चाहिए तो मार्केट प्राइस ज्यादा होना चाहिए, तो when exercise price is less than market price. So if market price is more than 725, then the right to purchase will be exercise. क्या मैं सही बोल रहा हूं? सही बोल रहे हो सर, सही बोल रहे हो। Yes correct Tripathi. Option writer case में प्रीमियम रिसीव। चलो हाँ भाई, सो फर्स्ट क्लियर है, gives him the right but not the obligation to buy the equity shares if Satyam at 725 on or before expiry. Obviously, he will not exercise his right to purchase at 725 the market price goes below on the day of exercising. तो अपने को चाहिए ज्यादा चले जाए market price. So market price more than 725, then the right to purchase will be exercised. समझ गए अपन, समझ गए अपन सर। चलो उसके बाद, उसके बाद क्या है, और एक क्वेश्चन है उसी के बाद वाला 50 का सेकेंड पार्ट। तो चलो सेकेंड पार्ट सॉल्व करते हैं। सेकेंड पार्ट में क्या बोला है, the option gives him the right to sell, मतलब पुट ऑप्शन है ऑफ सेसा गोवा एट रुपीज 1025 ऑन और बिफोर 28 मार्च। तो चलो आओ उसको एक्सरसाइज करते हैं। चलो अब राइट टू परचेज था तो राइट टू बस इतना सा चीज चेंज करना है तो काम हो जाएगा अपना। आओ राइट टू परचेज के जगह पे यहाँ पे क्या है, right to sell at the rate rupees 1025। तो मैं बेचना चाहूँगा हमेशा ज्यादा में, तो अब मैं चाहूँगा मार्केट प्राइस गिर जाए, अब मैं चाहूँगा मार्केट प्राइस गिर जाए। तो ये कौन सा ऑप्शन है, पुट ऑप्शन। पुट ऑप्शन में तेजी नहीं होती है, पुट ऑप्शन में अपन को क्या चाहिए, पुट ऑप्शन में अपने को चाहिए मंदी, बराबर है। Exercise price is equal to rupees 1025. The put option is exercised when, कब एक्सरसाइज करेंगे अपन लोग पुट ऑप्शन को, when exercise price, अब अपने को चाहिए एक्सरसाइज प्राइस ज्यादा हो मार्केट प्राइस से, तो मैं ज्यादा में बेचूँगा, कम में खरीदूँगा कि नहीं। So when market price is less than 1025, then the right to sell will be exercised. बोले तो अच्छा, चलो डन, चलो डन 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 डन।
चलो आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, आ जाओ फटाफट। हम्म, Ramesh purchases the following European call option. European call option मतलब एक्सपायरी पे ही अपन लोग उसको एक्सरसाइज करेंगे। यूरोपियन कॉल ऑप्शन का मतलब इधर लिख देता हूं मैं, यूरोपियन कॉल ऑप्शन का मतलब होता है एक्सरसाइज ऑन एक्सपायरी। क्या हो रहा है? He also purchased the following European put options on ACC. What decision he would take on expiry if RIL closes at 835 and ACC closes at 565. So दो यहाँ पे मेरे को शेयर्स दिख रहे हैं, दो शेयर्स दिख रहे हैं मेरे को यहाँ पे, RIL, ACC. अच्छा, RIL का क्या है? If RIL closes at 835 and ACC closes at 565. So यहाँ पे RIL का क्लोज है 835 पे, ACC का क्लोज है 565 पे, ठीक है। अच्छा, अब क्या क्या हुआ है देखो जरा। इग्नोर प्रीमियम पेड, ठीक है। RIL call 830, RIL का कॉल है एट द रेट 830। तो अब हम क्या करेंगे, अगर मेरा कॉल है, मतलब कहना है इससे मेरा राइट टू बाय 830 पे है, मार्केट क्लोज हुआ 835 पे, बहुत बढ़िया, एक्सरसाइज कर लेंगे अपन लोग। क्यों, क्यों एक्सरसाइज कर लेंगे? क्योंकि मेरा देखो लॉजिकली करो, लॉजिकली 830 पे मेरे पास राइट टू बाय है, मैं 835 पे बेच सकता हूँ क्योंकि वो मार्केट प्राइस है, तो कम पे खरीद के बाय करके ज्यादा पे बेचना तो अच्छी बात है ना, तो एक्सरसाइज करेंगे, समझ गुरु। चलो, और दूसरा, दूसरा आरआईएल का क्या है, 840 का कॉल है, तो दूसरा आरआईएल का कॉल है 840 का, तो इसको अपन लोग नो एक्शन या लैप्स बोल देंगे क्योंकि exercise price is more than the market price, no action या जिसको बोलते हैं लैप्स। तो अच्छा है, चलो डन। फिर क्या बोला है, एसीसी, एसीसी के लिए क्या बोला है, 510 put, 520 put. So ACC put at the rate 510, ACC put at the rate 520. 510 का पुट है भाई लोग, मतलब राइट टू सेल 510 का है, मार्केट में 565 पे बिक रहा है, वो कौन लेगा आपके पास से? सो यस, दोनों केस में आप क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा, नो एक्शन, लैप्स हो जाएगा, नो एक्शन। ए समझे, इजी पीजी मैनेजेबल, डन। चलो 2 मिनट दे रहा हूं, देख लो और फिर चलेंगे अगले प्रश्न के ऊपर। 2 मिनट दे रहा हूं, देख लो, स्टार्ट, कम ऑन।
चलो गाइस डन, कंटिन्यू करेंगे आगे। चंदन का यहाँ पे पॉइंट आया सर 840 का तो कॉल है ना, एक्सरसाइज करेंगे ना। ओ भाई काहे करेंगे एक्सरसाइज, ये तेरा क्लोजर का मार्केट प्राइस है, तेरे पास 840 का राइट टू बाय है, तो तेरे पास अगर 840 का राइट टू बाय है, तू 835 में उसको जाके बेचेगा मार्केट में तो तुझे तो लॉस हो जाएगा भाई, तू कुछ नहीं करेगा इसका। ना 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 ना। चलो डन, कहानी को आगे बढ़ाएँगे, 52 पे आएँगे। Next, shares of B company are selling at 105. Chandrasekhar wants to chip in with a buying a 3-month call option at a premium of 10 per option. Exercise price is 110. Five possible prices rate ranging from 110 to 140 are taken. So I think ये अपन लोग ने हाजी काफी डिटेल में किया है इससे related question. So please I think आप लोग इसको होमवर्क की तरह ले सकते हैं, प्लीज आप इसको होमवर्क की तरह ले सकते हैं, मैनेज हो जाएगा, ठीक है। चलो डन। फिर next 53, calculation of intrinsic value and time value, और इसमें आपको बताना है आईटीएम है, ओटीएम है, इन द मनी है, आउट ऑफ द मनी है, सब बताना है। For each of the following options find out the intrinsic value, time value, premium paid by the buyer is given in brackets, details of this are given below. और अपने को यहाँ पे सब चीज बतानी है। अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसको बोलूँगा, इसमें सब चीज आ गई है। ये क्वेश्चन आई थिंक आईसीएआई ने पूछा है, तो ऐसा है। चलो अब स्टार्ट करते हैं इसको। एक दो को मैं एकदम डिटेल में करूँगा, बाद में इसको टेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, पर एक दो को मैं डिटेल में सॉल्व करना चाहूँगा। आओ, पहला, पहला है, देखो आइडियली इसको टेबल के थ्रू कर सकते हैं, बट पहले कॉन्सेप्ट समझ लें, फिर टेबल डिराइव कर ले, फिर टेबल में डालते जाएँगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो आओ, हम्म, H L L 180 put rupees nine, H L L का रुपीज 180 का पुट है, 9 का प्रीमियम है, ओके। एच एल एल 200 हो गया है, ये मेरा ईपी है, एक्सरसाइज प्राइस है। एच एल एल का मार्केट प्राइस वो लोग ने दिया है रुपीज 200, रुपीज 200, ठीक है। चलो अब, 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 अब अपने को इसको इवेल्युएट करना है गाइस।
हाँ भाई, यस, हम्म हम्म, चलो सो बताओ क्या करेंगे ऐसे सिचुएशन में भैया, क्या करेंगे? सबसे पहले जब भी पुट ऑप्शन है तो अपने को चाहिए मंदी, अपने को चाहिए मंदी, बट यहाँ पे तो देखोगे तो, तो तुम तेजी हो रही है, अपना जो एक्सरसाइज प्राइस है उसके बाद मार्केट तो बढ़ गया है, सो इसके लिए it is out of the money, it is O T M, out of the money, क्योंकि आपका exercise price is less than the market price और पुट ऑप्शन में exercise price should be more than the market price. आप मंदी चाहते हो बट यहाँ पे तो तेजी हो गई है, समझ रहे हो? अब अगर ये आउट ऑफ द मनी है तो intrinsic value of the premium तो एक पैसा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है ना इंट्रिंसिक वैल्यू में तो। तो अभी जो भी जो है पूरा का पूरा क्या हो जाएगा मेरा, जो भी जो है वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा मेरा, it will be time value of money. So जो भी मेरा इधर प्रीमियम है नौ रुपए का, because out of the money है तो इंट्रिंसिक वैल्यू तो जीरो ही होगा, टाइम वैल्यू ऑफ मनी पूरा का पूरा नाइन आ जाएगा। आ, आ, आप देखो, आप देखो, आप देखो, चंदन क्या बोला पता है? चंदन क्या बोला? चंदन बोल दिया, अच्छा हुआ चंदन तूने ये बोला, तूने गलत चीज बोला बट अच्छा हुआ बोला। चंदन बोला सर ट्वेंटी नाइन का लॉस। कैसे ट्वेंटी नाइन का लॉस? भाई आपके पास one eighty right to sell है, मार्केट हो गया है दो सौ, तो बीस रुपए का लॉस यहाँ पे हो गया आपको, प्लस नौ रुपए आपने प्रीमियम में दिया है, बट मैं इसको एक्सरसाइज करूँगा ही नहीं, तो ये बीस रुपया बच गया, जो नौ रुपया प्रीमियम दिया है वो मेरा लॉस। समझा क्या? राइट है मेरे पास, ऑब्लिगेशन नहीं है कि एक्सरसाइज करना ही पड़ेगा, समझा क्या? वैसा clear clear clear, yes. Option को लैप्स करवा दो, सही बोला अकेला है। चलो सेकंड के ऊपर आता हूं मैं, मुझे लगता है मुझे टेबल नहीं सब ऐसे ही करना पड़ेगा ताकि मैं तुम लोग को एक्सप्लेनेशन देते जाऊं साथ साथ में। Second, L N T one five one zero का पुट है, L N T one five one zero का पुट है, मतलब आपके पास राइट टू सेल है, मतलब आपको मंदी चाहिए, मंदी, सात रुपए का प्रीमियम, प्रीमियम है सात रुपए का। अब मार्केट प्राइस मेरे को मंदी चाहिए, वन फाइव वन जीरो से नीचे हुआ तो मैं एक्सरसाइज करूँगा। देखो देखो क्या है, वन फाइव वन जीरो ही है, तो मेरा कहीं पे भी कुछ इंट्रिंसिक वैल्यू है ही नहीं, जो भी है पूरा सात रुपया मेरा टाइम वैल्यू ऑफ मनी है। और मेरे को यहाँ पे you can say at the money है ये, एट द मनी है ये, करेक्ट करेक्ट। सो ये वन फाइव वन जीरो है मेरा एट द मनी, और कोई भी चीज एट द मनी होती है या आउट ऑफ द मनी होती है, यूजुअली उसका जो प्रीमियम है उसका इंट्रिंसिक पार्ट जीरो होता है और टाइम वैल्यू का पार्ट पूरा का पूरा हो जाएगा। आरती जी समझ रही है आप, समझ रही है? चलो नेक्स्ट थर्ड पे आते हैं। एच एल एल दो सौ पांच का कॉल है दो रुपए का, एच एल एल दो सौ पांच का कॉल है, दो रुपए का प्रीमियम है। अब मैं आंसर क्या कुछ और देखूं उसके पहले ही मैं बोल देता हूं, कॉल है मुझे तेजी चाहिए, कॉल को तेजी, पुट को मंदी, कॉल को तेजी चाहिए, तो दो सौ पांच से ऊपर गया, दो सौ पांच के ऊपर गया, देन इन दैट केस मैं बोलूंगा कि भाई बहुत सही जा रहा है। अगर, अगर चलो मैं तुम लोगों को पूछता हूं, what will be the market price if the whole premium is equal to the intrinsic value? अब इससे समझ में आ जाएगा किसको समझाए किसको नहीं समझाए लॉजिक। मैंने क्वेश्चन में कहानी में ट्विस्ट डाल दिया है। What will be the market price if the premium paid is equivalent to the intrinsic value? Correct, Saif दिया। सैफ तो एकदम मतलब छा गया है, सैफ चैंपियन बन गया इसको, इस, इस पूरे उसका, जानवी, जूही, ये सब चैंपियन बन गए। क्या बात है, क्या मीनल चैंपियन बन गए, प्रवीण त्रिपाठी, आह क्या बात है, डीजे। सो दो सौ सात का अगर होता, अब क्या है वो देखते हैं ना। एच एल एल तो दो सौ का दिख रहा है, ओ ओ एच एल एल तो दो सौ का दिख रहा है। सो मेरे को आ, तेजी चाहिए होती है, यहाँ पे तो मंदी आ गई है, no action, out of money, no action, lapse. और जो है ये दो रुपया पूरा का पूरा टाइम वैल्यू, पूरा का पूरा टाइम वैल्यू, समझे क्या? डन। नेक्स्ट तीन हो गया, चार। एल एन टी पंद्रह सौ का कॉल, बारह रुपए का प्रीमियम। मैं तुम लोगों को पूछना चाहता हूं, सुनो, एल एन टी का <clears throat> पंद्रह सौ का कॉल है, बारह का प्रीमियम है। अब अगर पंद्रह सौ का कॉल है तो और बारह रुपया प्रीमियम है, और मैं आपको बोलता हूं कि पूरा का पूरा बारह रुपया इंट्रिंसिक वैल्यू है, तो मेरे को बताओ क्या मार्केट प्राइस होना चाहिए? लॉजिकली क्या मार्केट प्राइस होना चाहिए? कौन कमेंट में लिख के बताओ क्या मार्केट प्राइस होना चाहिए।
ये वाले केस में क्या मार्केट होना चाहिए? देखो कॉल है मतलब मैं तेजी चाहता हूं, अगर मैं पूरा का पूरा प्रीमियम सोचता हूं, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है तो 1512 होना चाहिए, बट है कितना, है कितना, है कितना, है कितना, है एक पंद्रह सौ दस, है पंद्रह सौ दस, तो मतलब दस रुपए तो हक का बनता है। अच्छा पहले सबसे पहले इन द मनी है कि नहीं है ये? इन द मनी है ये, क्योंकि जो भी है मेरा एटलीस्ट बेटर पोजीशन पे है, तो ये है आपका सिंस कॉल ऑप्शन में, सिंस कॉल ऑप्शन में EP is less than MP, it is ITM, मतलब in the money option. Done, okay. अब इसमें 12 का प्रीमियम में से 10 इंट्रिंसिक, 2 टीवीएम। जिसको समझ गया है ना उसको मजा आ रहा है, उसको लग रहा है हाँ आने दो आने दो। <laughs> चलो अभी clear everyone, done. Next fifth, RIL का 800 का कॉल है एट 37, आरआईएल 800 का कॉल है, 37 का प्रीमियम है। बोलो क्या करोगे? देखो आरआईएल का क्या सीन है, 825 मार्केट प्राइस 825। मुझे एक बात बताओ, कॉल अपने को चाहिए तेजी और तेजी है, सो इन द मनी आ गया ये, in the money option, in the money option, in the money option. अच्छा कितना, उस 37 में से 25 इंट्रिंसिक वैल्यू, 12 टाइम वैल्यू, सही है? चलो क्लियर है।
आरती, तेरे पे ऑफ के लिए तुझे प्रीमियम को इंट्रिंसिक और टाइम वैल्यू में डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। तू कंफ्यूज हो रही है अननेसेसरीली। तेरे इंट्रिंस, तेरे प्रीमियम को प्रीमियम ही रहने दे। 37 का प्रीमियम है, तेरा 25 रुपए का फायदा हुआ है, 12 रुपए का तेरा नेट पे ऑफ आएगा, बात खत्म, फुल स्टॉप। अब उसमें इंट्रिंसिक कितना, तेरा टीवी कितना, उसका टेंशन मत ले। चलो डन। लास्ट एसीसी पुट 540 39, एसीसी का पुट है 540 पे, प्रीमियम है 39। देखो एसीसी कितना हो गया, 515। बोलो क्या करोगे, ये मार्केट प्राइस है। <coughs> डन। अब सबसे पहले पुट में अपने को क्या चाहिए, मंदी, और देखो मंदी हुआ है, डाउन गया है, मतलब इन द मनी है, इन द मनी है। बस अब ये प्रीमियम को डिवाइड कर दो, अ, 540 में से 515 गया, मतलब 25 रुपया इंट्रिंसिक है, पंद्रह सॉरी चौदह, चौदह टाइम वैल्यू है। सही जवाब महिमा जी। इसी के साथ होता है क्वेश्चन नंबर 53 कंप्लीट। डन है। 54 दिया क्या तुम लोगों को कि नहीं दिया है? 53 देख लो भाई, किसी को कुछ डाउट आउट हो पूछ लो यार। 53 देख लो, किसी को कोई डाउट आउट हो पूछ लो। इजी है, लॉजिकल है, करते जाओगे होते जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर कंसेप्ट क्लियर है तो। जो मेरी तरफ से मैंने पूरा ट्राई किया है करवाने का। चल नेक्स्ट दिया है। चलो अब 54 पे आ जाओ, क्वेश्चन 54 पे आ जाओ। What is the intrinsic value in the following cases? इधर से ही निकाल लूंगा मैं तो। <clears throat> प्राइस ऑफ स्टॉक, चल अभी मैं और आरती खाली हम लोग दोनों करेंगे ये सम सॉल्व। आरती चल आ जा मैदान में। हाँ, प्राइस ऑफ द स्टॉक 25, स्ट्राइक प्राइस भी 25, प्रीमियम 13, nature of option, uh, call option 13। अब प्राइस ऑफ स्टॉक और स्ट्राइक प्राइस दोनों ही 13 अगर सेम है तो सीधी सी बात है इंट्रिंसिक वैल्यू तो आना नहीं है, इंट्रिंसिक वैल्यू तेरा आ जाएगा 0। इधर का इधर ही सॉल्व कर लेंगे इसको। आजा 30, 35 और पुट ऑप्शन है, पुट ऑप्शन में मेरे को चाहिए मंदी और स्ट्राइक प्राइस है 35, स्ट्राइक प्राइस है 35 और मेरे को चाहिए मंदी, पुट ऑप्शन है तो पुट ऑप्शन में मंदी चाहिए तो 35 से नीचे चाहिए, 35 से नीचे 30 पे आ गया है, 5 रुपया तो दिख रहा है, 5 रुपए का मेरा इंट्रिंसिक वैल्यू है, तो 17.5 में से 5 रुपया मेरा इंट्रिंसिक वैल्यू है भाई।
समझा क्या भाई? मंदी चाहिए था, मंदी आया, कितना? पांच रुपए का मंदी आया, तो वो जो मंदी आया है उतना तो प्रीमियम बनता ही है, वो मेरा इंट्रिंसिक वैल्यू बन जाएगा। पर प्रीमियम है सत्रह पॉइंट पांच का, उसमें से पांच जो जेन्युइनली रीजनेबल प्रीमियम बनता है वो मेरा इंट्रिंसिक वैल्यू बन जाएगा। ए समझ गुरु क्या एवरीबॉडी, आरती जी? चलो नेक्स्ट, स्ट्राइक प्राइस पच्चीस है, पुट ऑप्शन है, मंदी चाहिए, यहाँ पे तो तेजी दिख रही है, लैप्स, खत्म, बात खत्म, नो इंट्रिंसिक वैल्यू, जो है वो पूरा का पूरा टाइम वैल्यू है। कॉल तेजी चाहिए, पच्चीस का स्ट्राइक प्राइस है, अपने को तेजी चाहिए, कॉल पे है, पर यहाँ पे तो मंदी आ गई, लैप्स, नो इंट्रिंसिक वैल्यू। अब दिमाग दौड़ रहा है क्या? पुट मंदी चाहिए, पचपन का मेरा एक्सरसाइज प्राइस है, मंदी चाहिए, मंदी आई, दस रुपए गिर गया, तो वो जो दस रुपए है वो मेरा इंट्रिंसिक वैल्यू, बारह में से दस इंट्रिंसिक वैल्यू। एंड लास्ट में वापस पुट है, फिफ्टी और फिफ्टी है, तो इंट्रिंसिक वैल्यू तो कुछ भी नहीं आएगा। अभी क्लियर गाइस, सही है, डन। अच्छा मुझे अभी इसी क्वेश्चन में बताओ दो और चीज, वेदर ये in the money out of the money है एंड वेदर एक्सरसाइज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। So I think in the money है तो एक्सरसाइज करेंगे, सीधी सी बात है। तो आप बताओ इन द मनी है कि नहीं? पहला वाला पच्चीस पच्चीस एट द मनी, थर्टी फाइव का पुट, मंदी आनी चाहिए, मंदी आई in the money, in the money है तो एक्सरसाइज करोगे। तो खाली आई या ए लिखेंगे अपन, ए आई। अच्छा पुट है, पच्चीस पे पुट है, मंदी आनी चाहिए, पच्चीस से ऊपर गया, out of the money. Call है, पच्चीस का कॉल है, तेजी आनी चाहिए, कॉल है मतलब तेजी आनी चाहिए, मतलब पच्चीस के ऊपर जाना चाहिए, नीचे गया, आउट ऑफ द मनी। समझे क्या? देखो क्लियर है, जो भी इन द मनी होगा exercise, out of the money होगा नॉट एक्सरसाइज। ठीक है, फिर पचपन, फिफ्टी फाइव का पुट है, राइट टू सेल, पचपन फिफ्टी फाइव का पुट है, मतलब मंदी आनी चाहिए, फिफ्टी फाइव के स्ट्राइक प्राइस पे मंदी आई है, इन द मनी एक्सरसाइज। पचास का पुट है, मंदी आनी चाहिए, पुट है तो मंदी आनी चाहिए, पचास पे ही है, at the money, lapse, not exercise. At the money और आउट ऑफ द मनी पे एक्सरसाइज नहीं होगा, इन द मनी पे एक्सरसाइज होगा। ए समझ गुरु, सब लोग को पूरा क्लियर हो गया इधर तक, एकदम मस्त पैकी। बोलो बोलो चल चल।
चलो क्लियर है सब लोग को, बहुत बढ़िया। एक लास्ट क्वेश्चन करेंगे और फिर ब्रेक लेंगे अपन। एक लास्ट क्वेश्चन करेंगे और फिर ब्रेक लेंगे अपन। बुक का ही एक लास्ट क्वेश्चन करेंगे और फिर ब्रेक लेंगे अपन। जी हाँ, ये रहा क्वेश्चन नंबर 15। चलो आओ ये वाला क्वेश्चन करेंगे और ब्रेक लेंगे। Mister A purchased a 3 month call option for 100 shares in XYZ at a premium of 30 per share. लिखते जाओ, लिखते जाओ, लिखते जाओ भाई, लिखते जाओ। हाँ बता रहा हूं मैं, लिखते जाओ। मिस्टर ए है अपने जैफा, क्या खरीदा इसने? 3 मंथ कॉल ऑप्शन 100 शेयर्स, 3 मंथ का कॉल ऑप्शन खरीदा है भाई साहब ने, उसमें है 100 शेयर्स, प्रीमियम दिया है 30 पर शेयर का। ओ हो हो, 30 into 100, 3000. Next, he <clears throat> with an exercise price of 550. ठीक है। Next, he also purchased a 3-month put option for 100 shares of the same company at a premium of 5 with an exercise price of 450. क्या बात है, क्या बात है। मिस्टर ए मतलब गेम खेल रहा है भाई। भाई साहब ने पुट ऑप्शन भी ले लिया है, मतलब एक तरफ से लॉस आएगा तो दूसरी तरफ से प्रॉफिट। हेज कर रहा है अपने आप को, वो हेज कर रहा है, समझ रहे हो। DERIVATIVES का ऑप्शन एक हेजिंग टूल है, उसके अंदर और हेजिंग कर रहा है, हेजिंग का हेजिंग। ये तो भाई हेजिंग का बाप है। 3 मंथ 100 शेयर्स 455।
Done. The market price of the share on the date of Mr. A's purchase is rupees 500. चलो अब अपन इसी का वेट कर रहे थे कि मार्केट प्राइस कितना होगा, तो वो है 500। Calculate the profit or loss that A would make assuming that market price falls to 350 at the end of 3 months. Oh, so market price जिस दिन अपन लोग ने एक्सरसाइज किया था 500 था, इसका कोई काम नहीं है। अब अपने को काम है रुपीज 350 का, अपने को काम है रुपीज 350 का, समझे क्या? यस सर। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। सो इसको डिवाइड कर देते हैं अपन लोग, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन में, कॉल पुट। हाँ भाई क्या सीन है कॉल का? प्रीमियम 30 का दिया है, एक्सरसाइज प्राइस है 550 का। देखो कॉल वाला हमेशा चाहेगा तेजी, पर यहाँ पे हो गई है मंदी भाई। साढ़े पांच सौ का चीज साढ़े तीन सौ का दिख रहा है, साढ़े पांच सौ का एक्सरसाइज प्राइस साढ़े तीन सौ पे आ गया है भाई। सो कॉल ऑप्शन तो एक्सरसाइज ही नहीं कर सकते अपन, समझे क्या? Not to be exercised since EP is more than MP, होना चाहिए था उल्टा। सो यहां पे मेरा लॉस ऑफ प्रीमियम हो जाएगा रुपीस 3000, बराबर ना? और पुट में क्या करूंगा, देखो पुट का क्या सीन है, 500 पे मुझे, सॉरी एक्सरसाइज प्राइस 450 है, पुट पे चाहिए मंदी। हाँ हाँ मंदी आ गई है, साढ़े चार सौ के ऊपर साढ़े तीन सौ, मतलब मंदी आ गई है ना 100 की। तो यहाँ पे एक्सरसाइज क्यों, since exercise price is less than market price, बराबर है। तो मेरे पास राइट टू सेल है 450 का, लॉजिकली करो, लॉजिकली करो, 450 का राइट टू सेल, 350 का right to buy, difference difference, समझे क्या? 450 का राइट टू सेल, 350 का right to buy, difference difference, sorry 450 का राइट टू सेल, 350 का मार्केट का प्राइस, तो 350 में बाय करूंगा, 450 में सेल करूंगा, 100 का प्रॉफिट।
So 450 minus 350, 100 का प्रॉफिट इंटू 100 शेयर्स रुपीज 10,000 लेस प्रीमियम। प्रीमियम कितना है? 500। चाहिए इधर लिख देता हूं मैं, प्रीमियम है ये, प्रीमियम 500, तो कितना हो गया ये? साढ़े नौ हजार का gain less loss of 3000, net gain 6500। अच्छा सही है, परफेक्ट, मस्त समय ये भाई। आईसीएआई का 8 मार्क का क्वेश्चन है, ये एक स्ट्रेटेजी है, एक स्ट्रेटेजी है जहां पे पब्लिक पुट और कॉल दोनों साथ में लेता है, तो एक में लॉस हुआ, दूसरे में अच्छा खासा प्रॉफिट कवर कर लिया। आ, तेरा इंटरप्रिटेशन क्या है? The premium on call option is more because the probability of market going up was higher. Yes, very true. As currently the price was 500 and due to this premium on put option was less, as low as 6. Very good. Correct, Janvi. Yes, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है फॉर 8 मार्क या 10 मार्क के लिए, 8 मार्क के लिए था शायद। थोड़ा अब इसको प्रेजेंटेशन ढंग से कर लेंगे, बट समझ में आया आपको? बोलो बोलो, टेल टेल। चलो सही है यार, मस्त समय है। कोई है जिसको इसमें डाउट है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर इसमें डाउट है तो फिर तफलीक है, और ये क्लियर है तो सही जा रहे हैं अपन। एवरीबॉडी आई एम आस्किंग, मैं आवाम को पूछता हूं, क्या आपको मित्रों ये समझा? एनी डाउट्स एनीबॉडी? क्या आवाम को इसमें कोई डाउट है, कोई शक, या सबको क्लियर है? अगर सबको क्लियर है तो बहुत बढ़िया, ले सकते हैं अपन एक छोटा सा ब्रेक। ऑल क्लियर, एक नंबर। यस, अब एक ब्रेक बनता है, हक से ब्रेक बनता है यार।
But sir why don't they give premium change? देख वो प्रैक्टिकली होता है रे प्रीमियम चेंज, यहाँ पे तो तेरे को यही इस हिसाब से ही करना पड़ता है कि तेरा प्रीमियम सौ रुपए से बढ़ गया होगा, फिर तूने उसमें से पांच सौ रुपया दिया हुआ है, मतलब ये तेरे को तेरा इंटरप्रिटेशन वैसा ही होना चाहिए, ये तेरा प्रीमियम चेंज जैसा ही है कि भाई दस हजार का प्रीमियम बढ़ गया, उसमें से पांच सौ तूने दिया हुआ है, साढ़े नौ तेरा नेट गेन पैसा। ट्रेड मारे। <laughs> तो वही मैं बोल रहा हूँ, प्रैक्टिकली तो प्रीमियम ही आता है, सीधी सी बात है, बट यहाँ पे अपने को इंटरप्रिटेशन ऐसा ही लेना है कि ये प्रीमियम चेंज ही है। जो तेरा मार्केट प्राइस और एक्सरसाइज प्राइस का चेंज है वो तेरा प्रीमियम चेंज ही है, उसमें से जितना तूने प्रीमियम पे किया माइनस कर, तेरा नेट पे ऑफ आ गया। आई डोंट माइंड, मार सकते हैं ट्रेड। चलो अभी फिलहाल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद कुछ और समझे एंड then फिर बाद में ट्रेड मारेंगे। डन, चलो मिलते हैं दस मिनट के ब्रेक के बाद, पांच मिनट के ब्रेक के बाद, whatever it is, see you all.